ही पूरा करेंगे और एक अच्छा अस्पताल के रूप में इस अनुमंडलीय अस्पताल को स्थापित करने का मेरा प्रयास होगा।
सर आप देख रहे हैं VISION AAJ KAL और मैं हूं इमरान अली। डॉक्टर उदय कुमार जी जो कि प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी थे अनुमंडलीय अस्पताल sherghati के, और अब ये अनुमंडलीय अस्पताल sherghati के उपाधीक्षक बनाए गए हैं। लगातार इन्हें बधाइयाँ मिल रही हैं, लोग स्वागत के लिए आ रहे हैं और एक बड़ी जिम्मेदारी है sherghati अनुमंडलीय अस्पताल, क्योंकि sherghati एक बड़ा सब डिवीज़न है और बहुत बड़ा क्षेत्र है इसका। तो बहुत सारा जीटी रोड पर होने के कारण sherghati के बहुत सारी मुश्किलों को भी सामना करना पड़ता है, बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। तो हम इन तमाम चीज़ों के लिए सबसे पहले सर आपका स्वागत है VISION AAJ KAL में और आपको बहुत बहुत मुबारकबाद इस पद पे आने के लिए।
धन्यवाद।
जी सर, क्या कहेंगे आप, एक जिम्मेदारी मिली है, बड़ी जिम्मेदारी है, तो किस तरह की चुनौतियां होंगी आपके सामने?
चुनौतियाँ तो है, ज़रूर है, लेकिन इसका बहुत ही आसान का माने पालन किया जाएगा और उसका सामना किया जाएगा। अनुमंडलीय अस्पताल के उपाधीक्षक पद पर आने से जिम्मेवारियाँ बहुत बढ़ गई। अस्पताल में पहले जो कार्य का ढंग था या जो कार्य संस्कृति थी उसको बदलने की मेरी पहली प्राथमिकता होगी और अच्छे से अच्छे ढंग से हम अपने संसाधनों का, जिसमें मेरे चिकित्सक भी हैं, स्वास्थ्यकर्मी हैं और जो अस्पताल में उपलब्ध सामान सामग्री है, उन सब का बेहतर ढंग से उपयोग करने पर मेरा ध्यान पहले होगा और उसमें जहाँ जहाँ जो कमियाँ आएगी उसके लिए समय समय पर हम अपने उच्च अधिकारियों से मांग भी करते रहेंगे। वो लोग पूरा करेंगे ही, निश्चित ही पूरा करेंगे और एक अच्छा अस्पताल के रूप में इस अनुमंडलीय अस्पताल को स्थापित करने का मेरा प्रयास होगा।
सर, डॉक्टर आरपी सिंह साहब के रिटायरमेंट के बाद आप सबसे सीनियर डॉक्टर थे, लेकिन बीच में एक गैप हुआ, आपको नहीं बनाया जा सका, क्या कारण रहा उसे?
नहीं, ऐसा नहीं था। सच में ये था कि एक डॉक्टर और थे, डॉक्टर जितेंद्र कुमार सिंह, वो मुझसे सीनियर थे।
जी। अच्छा।
तो कायदा यही था कि जो सबसे सीनियर होते हैं उन्हें चार्ज मिलना चाहिए और उन्हें चार्ज मिलने में दिक्कत हुई।
हम्म।
उनसे जूनियर को, यानी मेरे से भी जूनियर को चार्ज दिया गया, जो गलत था।
अच्छा जी जी जी, मैं उनकी ही बात कर रहा हूँ।
चार्ज तो, हाँ, चार्ज तो उन्हीं को मिलना चाहिए और बाद में वही हुआ भी।
जी जी जी।
पूर्व में इनके दे देने के बावजूद भी उस आदेश को रद्द कर दिया गया और पुनः जितेंद्र कुमार सिंह बनाए गए।
हाँ। जी।
इस बीच उनका तबादला हो गया प्रमोशन के साथ। वो आज वर्तमान में नालंदा के सिविल सर्जन हैं।
जी।
तो उसके बाद पुनः यह पद खाली हो गया जिस पर मेरी तैनाती की गई है।
जी। सर, इससे पहले क्या ये बड़ी जिम्मेदारी है और ये जिम्मेदारी क्या पहले भी कभी आपको मिली sherghati में या कहीं दूसरे शहर में, या ये पहला मौका है?
नहीं, बीच में भी इसी अस्पताल का मैं उपाधीक्षक बना था थोड़ी देर के लिए।
जी।
एक रिक्तता आ गई थी जिसमें उन्हें मुझे चुना गया था। बाद में फिर जो और लोग आ गए तब फिर मैं हट गया इस पर से।
ठीक है, फिर से सर एक बार आपको हम बधाई देते हैं अपनी ओर से, चैनल की ओर से।
धन्यवाद धन्यवाद आपको भी और आपके चैनल को, प्लस यहाँ जो भी उपस्थित हैं नगर के वासी लोग, उनका भी मैं आभार व्यक्त करता हूँ कि इस घड़ी में वो मेरे पास आए और मेरा हौसला बढ़ाए, तो उन सभी को धन्यवाद।
Thank you sir.